Good evening students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में दक्षिण भारत के इतिहास की जानकारी के स्रोतों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले वीडियो में हमने दक्षिण भारत के भौगोलिक क्षेत्र के बारे में जानकारी प्राप्त की थी, ठीक है। तो यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें। और हम जो भी वीडियो बनाते हैं वो सारे के सारे एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः वीडियोज़ को आप बार-बार देखें। यदि आप लोगों के पास कोई सुझाव हो तो आप हमें सुझाव दे सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं दक्षिण भारत के इतिहास की जानकारी के स्रोत। दक्षिण भारत के इतिहास के अध्ययन के लिए हमें उतनी अधिक सामग्री तो नहीं मिलती जितनी उत्तर भारत के इतिहास की जानकारी के लिए मिलती है। अधिकांश इतिहास लेखकों ने दक्षिण भारत की उपेक्षा सी ही की है। उत्तरी भारत के इतिहास की जानकारी के साहित्यिक स्रोत, पुरातात्विक स्रोत तथा विदेशी यात्रियों का विवरण, इन सब बातों पे हमने वीडियो बनाए हैं, आगे भी हम वीडियो बनाएंगे, तो देखिएगा उत्तरी भारत का इतिहास भी। और फिलहाल हम पढ़ रहे हैं दक्षिण भारत के इतिहास के स्रोत। इतिहासकार स्मिथ का कथन इस संबंध में उचित ही प्रतीत होता है कि प्राचीन भारत के अब तक के इतिहासकारों ने इस प्रकार इतिहास लिखा है कि जैसे दक्षिण का अस्तित्व ही न हो। यद्यपि इतिहासकार स्मिथ का यह कथन सही है कि अधिकांश इतिहासकारों की दृष्टि में दक्षिण भारत का अस्तित्व ही नहीं था, तथापि हम देश के इस महत्वपूर्ण भूभाग के इतिहास के पुनर्निर्माणार्थ अनेक साहित्यिक और पुरातात्विक सामग्रियां प्राप्त करते हैं। साथ ही साथ विदेशी विवरणों से भी इसके लिए उपयोगी सूचनाएं प्राप्त हो जाती हैं। हम दक्षिण भारत के इतिहास की जानकारी के स्रोतों का वर्गीकरण तीन भागों में कर सकते हैं। कौन-कौन से वो तीन भाग? साहित्य। तो साहित्य जो सबसे पहला भाग है साहित्य, तो देखिएगा साहित्य। साहित्य के अंतर्गत हम वैदिक साहित्य तथा प्राचीनतम महाकाव्यों जैसे कि रामायण और महाभारत का उल्लेख कर सकते हैं। ऋग्वेद में कहीं-कहीं पर दक्षिण भारत के बारे में बताया गया है। ऋग्वेद के एक मंत्र में दक्षिणापदा अर्थात दक्षिण की दिशा में पैर का प्रयोग किया गया है, किंतु यह स्पष्ट नहीं है कि इस शब्द से वास्तविक तात्पर्य क्या है। इस ग्रंथ में दक्षिण की किसी जाति, नदी, पर्वत का कोई भी उल्लेख नहीं मिलता है। अतः यही मानना उचित लगता है कि पूर्व वैदिक आर्य दक्षिण भारत से परिचित नहीं थे, किंतु कुछ ब्राह्मण ग्रंथों में हम दक्षिण भारत का उल्लेख प्राप्त करते हैं। ऐतरेय ब्राह्मण में कुरु पंचाल से परे प्रदेश को दक्षिणादिश कहा गया है। इसमें विदर्भ राज्य तथा वहां के राजा भीम का उल्लेख मिलता है। शतपथ ब्राह्मण रेवो रेवोतरस चक्रपाट वस्तपति नामक एक अधिकारी का नाम मिलता है, जिसे सृंजयों ने अपने राज्य से खदेड़ दिया था। कुछ विद्वानों का विचार है कि यहाँ रेवो रेवोत्रस से तात्पर्य रेवा अर्थात नर्मदा के उत्तर का निवासी है, किंतु यह संदिग्ध है। व्याकरण पाणिनि जो पांचवी छठी शताब्दी ईसा पूर्व में लिखी गई है, दक्षिणी भारत से परिचित थे, जैसा कि अष्टाध्यायी के कुछ उल्लेखों से स्पष्ट होता है। इसमें एक स्थान पर दक्षिणात्य शब्द का प्रयोग मिलता है तथा अस्मक एवं कलिंग जनपदों का उल्लेख किया गया है। बोधायन धर्मसूत्र तथा बौद्ध ग्रंथ सुत्त निपात एवं विनय पिटक में दक्षिणापथ का उल्लेख मिलता है। बोधायन ने दक्षिण भारतीय समाज में प्रचलित कुछ रीति रिवाजों का भी उल्लेख किया है। कात्यायन जो ईसा पूर्व चौथी शताब्दी के हैं, जो अष्टाध्यायी के टीकाकार थे, ने नासिक के साथ साथ सुदूर दक्षिण में स्थित चोल, पांडे, केरल आदि राज्यों का उल्लेख किया है। रामायण तथा महाभारत में भी हम दक्षिण भारत के विभिन्न राज्यों, पर्वतों, नदियों आदि का उल्लेख करते हैं। रामायण के किष्किंधा कांड में पांड्य राज्य तक के दक्षिण भारत का उल्लेख किया गया है। दंड कारण्य का भी उल्लेख किया गया है। यह दंड कारण्य पार्जिटर के अनुसार बुंदेलखंड से लेकर कृष्णा नदी तक फैले हुए वन प्रदेश का सामान्य नाम था। नदियों में हमें कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, नर्मदा, ताम्रपर्णी तथा पर्वतों में महेंद्र तथा जनपदों में विदर्भ, कलिंग, आंध्र, चोल, पांडे, केरल आदि का उल्लेख मिलता है। महाभारत में भी दक्षिण भारत के अनेक जनपदों, पर्वतों, नदियों, वनों आदि के साथ साथ अगस्त्य ऋषि का भी उल्लेख मिलता है, जिन्होंने दक्षिण में सर्वप्रथम आर्य संस्कृति का प्रचार प्रसार किया। तो देखिएगा यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, दक्षिण में आर्य संस्कृति का प्रचार प्रसार किसने किया था? वह आपके अगस्त्य ऋषि। इस सबसे स्पष्ट हो जाता है कि महाभारत के वर्तमान स्वरूप के समय तक दक्षिण भारत में आर्य संस्कृति का व्यापक रूप से प्रचार प्रसार हो चुका था। हमें यह भी पता चलता है कि इस समय दक्षिण में अनेक तीर्थ स्थल थे जिन्हें उत्तर के लोग पवित्र मानते थे। सुदूर दक्षिण के तमिल इतिहास तथा संस्कृति पर प्रकाश डालने वाली प्राचीनतम रचना संगम साहित्य है।
इसे ईसा की प्रथम दो शताब्दियों की रचना माना जाता है। इसके अध्ययन से द्रविड़ देश के तात्कालिक राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक तथा धार्मिक जीवन की अच्छी जानकारी प्राप्त हो जाती है। संगम काल की समाप्ति अर्थात तीसरी शताब्दी के बाद से लेकर छठी शताब्दी ईस्वी तक दक्षिण भारत का इतिहास जानने के लिए हमारे पास साधनों का अभाव है। इस काल को साहित्य गतिविधियों की दृष्टि से अंध युग कहा जाता है। छठी शताब्दी के बाद हमें दक्षिण से कुछ महत्वपूर्ण ग्रंथ प्राप्त होते हैं, जिनसे तात्कालिक इतिहास तथा संस्कृति से संबंधित रोचक तथ्य उपलब्ध हो जाते हैं। दक्षिण भारत के प्रसिद्ध राजवंशों चालुक्य, राष्ट्रकूट, पल्लव एवं चोल के शासनकाल में रचित कुछ कृतियाँ तत्कालीन जनजीवन पर प्रकाश डालती हैं। विलण द्वारा रचित विक्रमांक देवचरित से कल्याणी के चालुक्य शासक विक्रमादित्य षष्ठ के जीवन चरित तथा उसके समय की घटनाओं पर प्रकाश पड़ता है। पल्लव काल में रचित संस्कृत तथा तमिल भाषा के ग्रंथ उस काल के लिए उपयोगी हैं। महाकवि सोढल द्वारा रचित अवंती सुंदरी कथासार पल्लव नरेश सिंह विष्णु तथा उसके समकालीन नरेशों और उनके समय के राजनीतिक और सांस्कृतिक जीवन की अच्छी जानकारी देता है। महेंद्र वर्मन प्रथम कृत मतविलास प्रहसन कापालिकों एवं बौद्ध भिक्षुओं के कारण उत्पन्न सामाजिक स्थिति का व्यंग्यपूर्ण एवं मनोरंजक विवरण प्रस्तुत करता है। साथ ही साथ इसमें पुलिस तथा न्याय प्रशासन में व्याप्त भ्रष्टाचारों की ओर भी संकेत किया गया है। तमिल ग्रंथों में नंदिकल नंदिक लंबकम उल्लेखनीय है, जो नंदीवर्मन तृतीय के जीवन वृत्त और उपलब्धियों पर प्रकाश डालता है। जैन ग्रंथ लोक विभाग में सिंहवर्मन के राज्य तथा शासन का विवरण है। बौद्ध ग्रंथ महावंश के अध्ययन से हम प्रारंभिक पल्लव शासकों की तिथि निर्धारित करने में सहायता प्राप्त करते हैं। चोल वंश का इतिहास जानने के लिए भी कुछ साहित्यिक ग्रंथ उपयोगी हैं। चोलों का प्रारंभिक इतिहास हम संगम साहित्य से जानते हैं। बाद की रचनाओं में जैन गोंडार कृत कलिंग तुपराणी कुलोतुंग प्रथम की वंश परंपरा तथा उसके समय में कलिंग पर होने वाले आक्रमण का विवरण देता है। सकिलार कृत पेरिय पुराणम, जिसकी रचना कुलोतुंग के समय में की गई, उससे उस समय की धार्मिक दशा का पता चलता है। बुद्ध मित्र के वीर सोलियम से वीर राजेंद्र के समय की कुछ ऐतिहासिक घटनाओं का पता चलता है। कुछ प्रसिद्ध उल्लाओं अर्थात श्रृंगार एवं वीर रस प्रधान जीवन चरित से कुलोतुंग द्वितीय तथा राजराज द्वितीय के संबंध में जानकारी मिलती है। बौद्ध ग्रंथ महावंश में परांतक की पांड्य विजय तथा राजेंद्र प्रथम की सिंहल विजय का वृत्तांत किया गया है। तमिल साहित्य की एक विधा कोवे भी है। इस प्रकार का ग्रंथ पांडिक कोवे है, जो पांड्य शासकों के युद्धों का विवरण देता है। कन्नड़ भाषा में लिखे गए ग्रंथों में पंप रचित विक्रमा विक्रमा अर्जुनियम विजय अथवा भारत तथा रन द्वारा लिखे गए गद्दा युद्ध से समसामयिक राष्ट्रकूट तथा चालुक्य इतिहास से संबंधित कुछ बातों का पता चलता है। पंप कन्नड़ साहित्य का सर्वश्रेष्ठ कवि था, जो राष्ट्रकूटों के सामंत वेनमुलवाड के चालुक्य शासक अरिकेसरिन द्वितीय का दरबारी कवि था। उसने इंद्र तृतीय के उत्तरी अभियान के संबंध में कुछ विवरण दिया है। इस युद्ध में अरिकेसरिन सम्मिलित था। पंप ने अपने आश्रयदाता के पराक्रम की तुलना अर्जुन से की है। वह बताता है कि अरिकेसरिन के पिता नरसिंह ने गुर्जर नरेश महिपाल को बंदी बना लिया था। विदेशी लेखकों और यात्रियों के विवरण, तो ये ऊपर जो हमने पढ़ा ये तो था साहित्य। अब देखिएगा विदेशी लेखकों और यात्रियों के विवरण। भारत की यात्रा करने वाले विदेशी यात्रियों के विवरण से भी हमें दक्षिण भारत के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। सर्वप्रथम यूनानी राजदूत मेगस्थनीज का उल्लेख हम कर सकते हैं, जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। वह लिखता है कि सुदूर दक्षिण के पांड्य राज्य की शासिका पांड्या हेराक्लीज की पुत्री थी। उसका राज्य तीन सौ पैंसठ ग्रामों का संगठन था। प्रत्येक ग्राम को प्रतिदिन राजकोष के निमित्त कर देना पड़ता था। पेरिपल्स नामक ग्रंथ, जो प्रथम शताब्दी ईस्वी का है, के अज्ञातनामा यूनानी लेखक का विवरण दक्षिण भारत के संबंध में सबसे अधिक प्रमाणिक है, क्योंकि उसने प्रत्यक्ष जानकारी के आधार पर लिखा है। वह केरल तथा तमिल देश में स्थित पूर्वी घाट के प्रमुख बंदरगाहों तथा भारत और रोम के बीच घनिष्ठ व्यापारिक संबंधों का विवरण देता है। टोलेमी का भूगोल भी दक्षिण के इतिहास की जानकारी के लिए उपयोगी ग्रंथ है। इसमें भी पूर्वी तट तथा उससे भी दूरस्थ स्थानों की व्यापारिक गतिविधियों पर प्रकाश पड़ता है। पता चलता है कि दक्षिण भारत का पूर्वी द्वीप समूह तथा हिंद चीन के देशों के साथ गहरा सांस्कृतिक और आर्थिक संबंध था। टॉलेमी का विवरण भी प्रत्यक्ष जानकारी के आधार पर लिखा गया होने के कारण विश्वसनीय है। इसके अलावा स्ट्रेबो, प्लिनी आदि लेखकों के विवरण भी दक्षिण भारत के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं।
चीनी यात्रियों में वेनसांग, जो सातवीं शताब्दी ईस्वी में भारत आया था, का विवरण दक्षिण के इतिहास के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। उसने दक्षिण के विभिन्न स्थानों में कुछ समय तक निवास कर अपने समय की राजनीतिक, सामाजिक तथा धार्मिक स्थिति के विषय में विवरण प्रस्तुत किया। इससे चालुक्य शासक पुलकेशिन सेकंड तथा पल्लव शासक नरसिंहवर्मन प्रथम के शासन के संबंध में महत्वपूर्ण सूचनाएँ प्राप्त होती हैं। वेनसांग पुलकेशिन की वीरता तथा उसके शासन की प्रशंसा करता है। कांची के विषय में लिखते हुए वह कहता है कि वहाँ 100 से अधिक मठों में दस हजार भिक्षु निवास करते थे तथा लोग विद्या के प्रेमी थे। वेनसांग के बाद भारत की यात्रा करने वाले यात्री इत्सिंग के विवरण में भी दक्षिण का उल्लेख मिलता है। उसने साठ बौद्ध भिक्षुओं की जीवनी लिखी है। मातवाल लिन नामक चीनी लेखक चालुक्य शासकों विनयादित्य एवं विजयादित्य के चीन के साथ सांस्कृतिक संबंधों का उल्लेख करता है। चीनी इतिहास से पता चलता है कि आठवीं शताब्दी में चीन तथा पल्लव राज्य और ग्यारहवीं शताब्दी में चोल राज्य के बीच राजदूतों का आदान प्रदान होता था। इसके बाद भी चीन तथा दक्षिण भारत के बीच बड़े पैमाने पर व्यापार संबंध चलता रहा और चीनी जहाज स्वतंत्रता पूर्वक भारतीय समुद्र में आते थे। मंगोल सम्राट कुब, कुबेल खान ने दक्षिण भारत के राजाओं के पास अनेक दूत भेजे थे। तेरहवीं शताब्दी के चीनी लेखक चाऊ जुकुआ के विवरण से चोलों की न्याय व्यवस्था पर प्रकाश पड़ता है। इसी प्रकार यूरोपीय यात्री मार्को पोलो, जो तेरहवीं शताब्दी में आया था, ने दक्षिण के लोगों के रहन सहन, रीति रिवाज, धर्म आदि के विषय में विवरण प्रस्तुत किए हैं। पांड्य वंश से संबंधित उसके कुछ उल्लेख भी उपयोगी हैं। तो हमने पढ़ा साहित्यिक स्रोत, विदेशी यात्रियों के विवरण, अब पढ़ते हैं पुरातात्विक स्रोत। तो इस सामग्री के अंतर्गत हम अभिलेख, सिक्के तथा प्राचीन स्मारकों की गणना कर सकते हैं। अभिलेख दक्षिण भारत के इतिहास को जानने के प्रमाणिक साधन हैं। दक्षिण के सबसे प्रारंभिक अभिलेख अशोककालीन हैं, जो आंध्र प्रदेश में अर्रेगुड्डी, मास्की, राजुल मंडगिरी तथा कर्नाटक में ब्रह्मगिरी, सिद्धपुर, जटिंग, रामेश्वरम, गोवी मठ, पालकी, गुंडू आदि स्थानों से प्राप्त होते हैं। ये सुदूर ये सुदूर दक्षिण में चोल, चेर तथा पांड्य राज्यों के अस्तित्व की सूचना देते हैं। इनसे हम अशोक की दक्षिणी सीमा के विषय में भी जानकारी प्राप्त करते हैं, किंतु दक्षिण भारत के इतिहास से संबंधित कोई महत्वपूर्ण बात इनसे पता नहीं चलती है।
मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद सातवाहनों के समय से दक्षिण भारत के लेख प्रचुरता से मिलने लगते हैं। सातवाहन लेखों में नासिक से प्राप्त गुहा लेखों का विशेष महत्व है, जिनसे हम इस वंश के सर्वाधिक शक्तिशाली शासक गौतमी पुत्र सातकर्णी की उपलब्धियों एवं उसके व्यक्तित्व एवं चरित्र की विस्तृत जानकारी प्राप्त करते हैं। कलिंग नृपति खारवेल का हाथी गुम्फा अभिलेख उसके ज्ञान का एकमात्र स्रोत है। सातवाहनों के बाद दक्षिणापथ एवं सुदूर दक्षिण में शासन करने वाले प्राय सभी राजवंशों के अभिलेख प्राप्त होते हैं। वाकाटक लेखों में पूना का रिद्धपुर ताम्रपत्राभिलेख तथा अजंता से प्राप्त गुहाभिलेख का महत्व है। अजंता लेख इस वंश के शासकों की राजनीतिक राजनैतिक उपलब्धियों पर प्रकाश डालता है। बादामी के चालुक्य वंश के इतिहास का सबसे अधिक महत्वपूर्ण साधन पुलकेशिन द्वितीय का ऐहोल अभिलेख है। यह दक्षिणी ब्राह्मी लिपि तथा संस्कृत भाषा में अंकित है। इस प्रशस्ति का रचयिता रवि कीर्ति था। इसके अध्ययन से हम पुलकेशिन की उपलब्धियों के साथ साथ उसके समय तक चालुक्य इतिहास तथा समकालीन लाट, मालव, गुर्जर आदि के राजाओं के साथ पुलकेशिन के संबंधों के विषय में जानकारी प्राप्त होती है। अन्य लेखों में बादामी का शिलालेख, महाकूट अभिलेख, हैदराबाद दानपत्राभिलेख आदि का उल्लेख किया जा सकता है। कल्याणी के चालुक्य वंश का इतिहास मुख्यतः है कैथोम, मीरज, नीलगुंड आदि से प्राप्त दान पत्राभिलेखों से जाना जाता है। राष्ट्रकूट वंश के लेखों में सामंतवागढ़, राधनपुर, वनी वनी दिंदोरी, संजन, काम्बे तथा संगली के लेखों का उल्लेख किया जा सकता है। पल्लव राजाओं के लेख प्राकृत और संस्कृत दोनों ही भाषाओं में मिलते हैं तथा मंदिरों, शिलाओं, ताम्रपत्रों, मुद्राओं आदि पर उत्कीर्ण हैं। प्रारंभिक लेखों में मैडवोलू तथा हीर हडगली के लेख भी उपयोगी हैं। बाद के लेखों में उदयंदिरम दानपत्र, कस्सागुडी दानपत्र, बाहुर, पलवरम, पनमलाई, बैकुंठ पेरुमाल के लेख महत्वपूर्ण हैं। चोल शासकों ने भी अनेक अभिलेखों को उत्कीर्ण करवाया था। इनमें संस्कृत, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ सभी भाषाओं का प्रयोग हुआ है। प्रमुख चोल लेख लेडन दानपत्र, तंजोर लेख, तिरुवालंगाडु तथा करंडे के दानपत्र तथा तिरुवेंदपुरम और उत्तर मेरूर अभिलेख हैं। राजेंद्र तृतीय के समय में उत्कीर्ण कराया गया तिरुवेंदपुरम का लेख ऐतिहासिक दृष्टि से अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। इसमें न केवल चोलों के उत्कर्ष अपितु उनके प्रभाव का भी विवरण प्रस्तुत किया गया है। यह होयसल राजाओं के प्रति कृतज्ञता की जानकारी प्रदान करता है, जिनकी सहायता से चोलों का पुनरुद्धार हुआ। उत्तर मेरूर लेख से चोलकालीन सुविकसित ग्राम शासन की जानकारी प्राप्त होती है। इसी प्रकार पांड्य वंश के इतिहास के लिए वेल वी गुड्डी तथा सिन्ना मन्नूर के लेख अत्यंत उपयोगी हैं। दक्षिण भारत के इतिहास की जानकारी के लिए सिक्कों का भी महत्वपूर्ण योगदान रहा है। सातवाहन राजाओं ने अपने सिक्कों के लिए शीशे का प्रयोग किया। इन पर उत्कीर्ण मुद्रा लेखों में जिन राजाओं के नाम मिल, मिलते हैं, पुराणों से भी उनकी पुष्टि होती है। उनके कुछ सिक्कों पर दो पतवारों वाले जहाज़ का लक्षण मिलता है। इससे पता चलता है कि उस समय समुद्री व्यापार काफ़ी विकसित था। महाराष्ट्र के नासिक ज़िले के जोगलथम्बी से प्राप्त सिक्कों के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला गया है कि गौतमीपुत्र सातकर्णी के शक क्षत्रप नहपान को पराजित किया था। बादामी के चालुक्यों के सिक्कों पर वारा लक्षण मिलता है। कल्याणी के चालुक्य शासकों जयसिंह, जगदे कमल, सोमेश्वर प्रथम तथा तैल तृतीय के स्वर्ण सिक्कों से उनके काल के आर्थिक समृद्धि की सूचना मिलती है। पल्लवों के कुछ सिक्कों पर नाव का चित्र मिलता है, जो उनके समय के समुद्री व्यापार की प्रगति का द्योतक माना जा सकता है। चोल राजाओं ने सोने, चांदी तथा तांबे के सिक्के प्रचलित करवाए थे। ये उनकी प्रभुसत्ता, गौरव तथा उनके समय की आर्थिक प्रगति के परिचायक हैं। सुदूर दक्षिण के कई स्थानों से रोमन सम्राटों जैसे ऑगस्टस, नीरो, टाइबेरियस आदि के स्वर्ण सिक्के मिलते हैं। इनसे पता चलता है कि ईसा की प्रारंभिक शताब्दियों में भारत तथा रोम के बीच घनिष्ठ व्यापारिक संपर्क था। अभिलेख तथा सिक्कों के अलावा दक्षिण के विभिन्न स्थानों में बहुसंख्यक मंदिर, मूर्तियाँ, भवनों तथा स्मारकों के अवशेष मिलते हैं, जिनसे सभ्यता के विविध पक्षों की जानकारी प्राप्त होती है। तंजोर का राज राजेश्वर मंदिर द्रविड़ शैली का सबसे अच्छा उदाहरण है। पल्लव काल के भी अनेक मंदिर प्राप्त होते हैं। विभिन्न स्थानों से बौद्ध विहारों के भी उदाहरण मिलते हैं। अजंता की गुफाओं के चित्र, चित्रकला के विकास के चरमोत्कर्ष की जानकारी प्रदान करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने दक्षिण।